मंदिरों पर टैक्स उससे पहले भी इस प्रकार की कई बाते आई हैं अनाप शनाप उल्टे सीधे बयान करनाटक के कॉंग्रेस के पूर्व कारिकारी अध्यक्ष रहे और वर्तमान के P.W.D. मिनिस्टर सतीष चार की हो ली हिंदू शब्द को गंदा कह चुके हैं खडगे साथ के बेटे क्या क्या बोल चुके हैं इवन मैं यह भी याद देलाना चाहता हूँ करनाटक में भी दलित कॉंग्रेस के नेता थे अखंड शीनिवास मूर्ती उनके आँ भी यही तगड़े वाले वोट बैंग ने हमला कर दिया था अपने नेता के लिए भी पीछे सनातन धर्म एक बयान नहीं है एक अभियान है एरडिकेशन ऑफ सनातन धर्म यानि हिंदू धर्म का समूल नाश केवल एक बयान नहीं है बलकि एक अभियान है जिसे जिसकी जलक आपको तमिल नाडु से लेके करनाटक से लेके बंगाल तक समय समय पर दिखाई पड़ती र पर दो बार कोड ने खारिच किया मगर इसके बावजूत कानून बना कर उसे बनाया गया साथ एक तरफ विचार ये है और दूसी तरफ है वक बोर्ड का कानून देखिए साथ कैसे तराजू पे तौला जाता है आप ये समझेए मैं सिर्फ एक बात कहना चाहता हूँ कि करनाटक की सरकार या कॉंग्रेस और इंडी गड़बंदन की सरकार मंदिरों पे टैक्स और दूसरों के लिए हज सबसिडी पुना मैं कह रहा हूँ वो अब समाप्त हो गई वो एक अलग विशय है इन्होंने अपने दौर में कोर्ट से अगर क्वेश कर दिया जाए तो कानून मना कर मंदिरों पर टैक्स लगाया मंदिरों की संपत्ति का अधिगरण किया और उदर हज सबसिडी दी मुझे लगता है कि इस धंका जो दोहरा रवया है पुनह मैं कहना चाहता हूँ यह दर्शाता है कि इरेडिकेशन ऑफ सनातन धर्म एक बयान नहीं बलकि एक अभियान है इसलिए यह विशे अत्यन्त महत्वपूर है और मैं कहना चाहता हूँ राजनीती दलगर राजनीती और चुनाओ इससे कहीं बड़ा यह विशे है क्योंकि इसने भारत को पिछली शताब्दी से लेके इस शताब्दी तक भारत के समाज को भी नश्ट किया है हमारे के अंदर आतंकवाद और अपराद से लहुलुहान किया है इसलिए मैं पूछना चाहता हूँ यह अभी जो दर्शन करने गए थे और तरह तरह के दावे कर रहे थे इंडी गठबंदन के चिर्युवा नेता उनका इस घटना के उपर क्या कहना है इस घटना के उपर जिस प्रकार का मौन उन्होंने धारन कर रखा है बलकि इसके विपरीद वो जिस प्रकार के टिपणी कर रहे हैं और सरकार जो कह रही है इसे मैं गलती नहीं बलकि यह अपराद कह रहा हूँ